अस्सलाम वालेकुम। तो क्या हाल चाल है आप सबका? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे और रोज़े भी बहुत अच्छे जा रहे होंगे आप सबके। तो मैं आज अपनी मम्मा का Pedicure करने लगी और देख वीडियो छोड़ के नहीं जानी आपने, ठीक है ना? आप लोग के फ़ायदे के लिए मैं वीडियोस बनाती हूँ और आप लोग मिनट में ना मेरी वीडियो छोड़ के वो जाते हैं, यूँ यूँ स्क्रॉल करते हुए ना भाग जाते हैं मेरी वीडियो छोड़ के, और मुझे सब पता चल जाता है कौन कौन भागता है, तो इसलिए भागना नहीं है। और देख लें मैं इतनी मेहनत करती हूँ और आप लोग थोड़ा सा भी उसका मुझे जो है ना रिज़ल्ट नहीं देते। अब सहरी टाइम में जो है ना बैठ के वॉइस ओवर कर रही हूँ सिर्फ आप लोग के लिए। तो खैर चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट तो हो ही गई है और फिर से पूरी स्टार्ट कर लेते हैं। तो मैं जो हूँ मम्मा का करी थी Pedicure. पानी ले लेना है आपने, इतना गर्म लेना है कि आपके पैर जो है ना बर्दाश्त कर सकें, जलाने नहीं है, बस इतना कि पैर इजीली डिप हो जाएं, कोई ज़्यादा गर्म ना हो। उसके बाद आपने कोई भी अपना फेवरेट शैम्पू डाल लेना है, जो भी आपके पास पड़ा है बस बीच में डाल लें थोड़ा सा, कि थोड़ा पानी में झाग शाग बन जाए, ठीक है। उसके बाद नींबू ले लेना आपने, एक या दो नींबू जो है ना आपने इसमें निचोड़ देने हैं। मेरे पास क्यूब पड़ी थी तो मैंने इसमें ना क्यूब क्यूब ही डाल दी नींबू की, क्या कहते हैं मैं पागल हो जाती हूँ बोलते बोलते। अच्छा तो खैर मैंने इसमें क्यूब डाल दी एक लेमन की, ठीक है। उसके बाद इसमें आपने डालना है बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर जो भी हो वो डाल दें। बस ये तीन चीज़ें आपने जो है ना इसमें डालनी है। फिर से बोल देती हूँ, शैम्पू, उसके अलावा बेकिंग सोडा, उसके अलावा नींबू, ये तीनों चीज़ें आपने नीम गर्म पानी में डाल देनी है और इसमें ना कोई दस मिनट अपने पैर डिप करके रखने हैं। उसके बाद आगे देखते जाएं क्या क्या होता है, साथ साथ थोड़ी सी बातें कर लेते हैं। तो खैर ये मम्मा के मैं पैर अब बस डिप करवा लूँगी पानी में। तो बस पानी में पैर डिप करके रखने हैं आपने, दस मिनट रख लेने हैं, ठीक है। उसके बाद जो है अच्छी तरह हम मसाज करेंगे। आप लोग आके देखिएगा कि किस तरह मसाज करना है, ये नहीं कि बस अब देख लिया और भाग जाएं। आगे आपने देखना है कि मसाज किस तरह से करना है, क्या क्या मैंने चीज़ें लगाई हैं वो भी आप लोग देख लीजिए। बहुत सिंपल सी रेमेडी है, ठीक है, लेकिन जो आपके पैर है ना इससे चमक जाएंगे। दो दफ़ा भी आप लोग कर लेंगे ना ईद से पहले पहले तो आपके पैर ना बहुत ही अच्छे साफ़ सुथरे हो जाएंगे बिल्कुल। <laughs> और यही ट्रीटमेंट हम सैलॉन्स में जाके करवाते हैं, कितने कितने पैसे हम वहाँ पे पे करते हैं, ठीक है। कहीं पे फिफ्टीन हंड्रेड, कहीं पे थ्री थाउजेंड, सबके डिफरेंट डिफरेंट रेट्स होते हैं और हम लोग खुशी खुशी जाके ना उनको देख के आते हैं और करना सिर्फ उन्होंने भी यही कुछ होता है, बस वो एक दो एक्स्ट्रा क्रीम्स लगा लेते हैं आपके पैरों पे, जो आप लोग कहते हैं कि भाई ये तो अपना बस इसने काम अच्छा किया है, अच्छा हो गया। लेकिन वही चीज़ें हम घर कर सकते हैं। कोई भी पुराना ब्रश ले लें, मैंने दूसरी चीज़ें इसलिए नहीं यूज़ की, एक किट भी मिलती है Pedicure की, बाय कर सकते हैं तो कर लीजिएगा, वरना जुगाड़ू होना चाहिए इंसान को। कोई भी ब्रश उठाएं, जो एक्स्ट्रा फालतू ब्रश हो, उससे जो है ना आपने अच्छी तरह, जैसे मैं रगड़ रही हूँ ना मम्मा के पैर, इस तरह नेल्स भी अच्छी तरह से आपने जो है ना इनको रब करना है ब्रश के थ्रू और अच्छी तरह से क्लीन करना है। ये मेरे पास था आ, एक scrub था, बहुत अच्छा है, बॉडी एंड फेस है। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं इसका नाम देख के बता दूँगी, मैं भूल गई हूँ। तो बस ये scrub लेके मैंने अच्छी तरह ना इस तरह मसाज मम्मा के पैरों पे करती जा रही हूँ, ताकि जितनी भी टैनिंग है वो भी रिमूव हो जाए और मम्मा की जो जितनी भी dead skin है ना वो सब रिमूव हो जाएगी। पैर इतने, और इस scrub का ना इतना अच्छा रिज़ल्ट है, मैंने एक दो वीडियो में पहले भी बताया कि बहुत ही ना इससे आपके पैर जो है ना सॉफ्ट हो जाते हैं और सारी टैनिंग शैनिंग सब कुछ रिमूव हो जाता है और बहुत अच्छा रिज़ल्ट आता होता है। खैर अच्छी तरह आपने मसाज करना है, ठीक है, कोई पाँच मिनट तक आप मसाज करते रहें। और ये नींबू जो मैंने निचोड़ा था ना, वही मैंने नींबू रख लिया था, फेंका नहीं था। अब इसको जो है ना मैं उसी जो मैंने scrub लगाया ना उसके ऊपर मैं नींबू को रब कर रही हूँ। इससे बहुत फ़र्क पड़ता है। मेरे हाथों के जो नकल्स हैं ना बहुत ज़्यादा डार्क होते थे, लेकिन यही यूज़ करने के बाद ना सिर्फ ये नींबू और चीनी, इतने मेरे वो लाइट लाइट हो गए हैं ना नकल्स जो हैंड्स के होते हैं, बहुत लाइट हो गए हैं, बहुत फ़र्क पड़ता है। तो ज़रूर इस रेमेडी को आपने ट्राई करना है, ये घर पे करना है, अपनी मदर्स का भी करें, अपना भी करें, और अपने लिए टाइम निकालना चाहिए। मैं भी बहुत लापरवाह हूँ, मैं अपने लिए बिल्कुल टाइम नहीं निकालती, लेकिन हम लोगों को अपने लिए टाइम ज़रूर निकालना चाहिए। थोड़ी बहुत जितनी केयर हो सकती है हमसे हम अपनी वो करें। और सैलॉन्स ट्रीटमेंट ठीक है, वो भी ठीक होती हैं, लेकिन वही ट्रीटमेंट्स हम घर पे कर सकते हैं, उससे अच्छी हो जाती है और सिर्फ पैसे भी नहीं हमारे लगते, घर की चीज़ों से ही हमारा ना सारा काम हो जाता है। लेकिन हम लोग भाग भाग के सैलॉन्स जाते हैं और उनको इतने इतने पैसे दे के आ जाते हैं। रिज़ल्ट उनके पास भी यही वाला आता है और हम भी वही रिज़ल्ट खुद घर पे दे सकते हैं अपने आप को, बग़ैर पैसे इन्वेस्ट किए, ख़र्च किए। तो इसलिए और बाकी जो है अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब किए बगैर ना भागा करें। मैं भी मेहनत करती हूँ, बहुत मेहनत करती हूँ। वीडियो बनाना पहले मुझे लगता था बहुत आसान होता है, लेकिन कसम से यार बहुत मुश्किल होता है। वीडियोस बनाओ, एडिटिंग करो, थंबनेल, क्या क्या बताऊँ अब क्या कुछ होता है। <laughs> तो मैं इंशाल्लाह एक वीडियो बनाऊंगी प्रॉपर, उस पर आप लोग को बताऊंगी, अपनी जर्नी बताऊंगी कैसे मैंने स्टार्ट लिया और क्या किया। लेकिन फ़िलहाल इसी पे रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दें और बेल आइकन भी प्रेस करना है, ठीक है ना। तो जो भाग जाते हैं ना आप लोग, इस तरह भागा ना करें यार, मैं मेहनत करती हूँ इतनी इतनी, और फ़ौरन से आप लोग एक सेकंड की वीडियो देखी, थोड़ा सा समझ आई चीज़ों की और फ़ौरन से स्क्रॉल करके वो गए।
अच्छा जी, तो खैर यहाँ पे फिर मैंने मम्मा के नेल्स कट किए अच्छी तरह से उनको ना पहले मैंने क्लीन कर लिया था, उसके बाद नेल्स कट कर रही हूँ। नेल पॉलिश मम्मा ने लगानी नहीं थी, लेकिन मैंने आप लोगों को दिखाने के लिए ना भी उनको नेल पॉलिश लगा दी। तो बाद में मुझे कहती हैं अब चल हुन इनू रिमूव कर ला दे इनू ना। <laughs> तो मैं कहा अच्छा बाद में उतार लेंगे, अभी वीडियो तो बनाने दें मुझे। तो अभी आप मम्मा के पैर देख ही रहे होंगे अभी। और बाकी वो जो पीछे मेस है ना उस पर ना जाइएगा, क्योंकि वीडियो बनाने के लिए जो मैंने जुगाड़ किए हुए थे ना लाइट का, वो सिलाई मशीन के ऊपर मैंने अपनी रिंग लाइट फिट की हुई थी कि ज़रा लाइट पड़े, तो इसलिए आपने पीछे वाले मेस पे नहीं जाना, अपने पैरों पे फोकस रखना है सीधा सीधा। तो खैर जी, इसके बाद एक मम्मा ने बनाया हुआ है ग्रेसलिन, नींबू और कोई एक एक दो और चीज़ है, उसका कोई टोनर टाइप है क्या कहते हैं। तो इसके भी बड़े अच्छे रिज़ल्ट हैं, बहुत इससे फ़र्क पड़ता है आप इसको रेगुलर यूज़ करें तो। तो बस मैं इन पर नेल पॉलिश लगा रही थी मम्मा के, और रिज़ल्ट आप लोग देख लीजिएगा आगे, बहुत फ़र्क पड़ा था। अभी सिर्फ मैंने एक दफ़ा किया है, आगे करूँगी तो और अच्छा रिज़ल्ट आएगा। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलूँगी। अल्लाह हाफ़िज़।